हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ज्यादा थकानों को इसलियने उत पाए चलो चंपारानी तुम्हें उठाना पड़ेगा जाका वले फिर डांट परचाएं बेबीजी साहे बेबीजी ओठी नौ बज गए बेबीजी बेबीजी परचाएं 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 कि अगुए ना कोई खुन खराबा और ना ही कुई हता बाई सिर्फ गले बर चोटके हरे निशान सर इन चारो को भी वैसे ही मारा गया है तुमाल में पत्थर बान कर पहले शाली ने फिर रूहान और अब ये चारो सर पूरा घर साफ कर दिया रुपए पैसे गहने सब लेकर कुछ भी ने छूड़ा मुझे ने लगते हैं किसी एक आदमी का काम हो सकता है चोरी लूट और फिर खुन सर अब लोगों का इस्टाइल थोड़ा थोड़ा मेरी समझ में आ रहा है ये लोग छोटे शेरों में अपना शिकार करते हैं ताकि किसी की नजर में आ आए लेकिये क्या पटा सकती है कि कल रात को आपने इस घर में किसी को आते जाते हुए देखा था कोई मेहमान या फिर कोई और सांप, कल आट वजे तक तो हम इसी कर भर में काम कर रहे थे हमने रात के बार्तिन साहफ किये अब के पिस्तर लगाए और अफिर रहम फाचों घर से बाहर साथ मही निकले थे, साहिड पांचों मतलब? मतलब कल शाम को ये चारों कहीं बाहर गए थे वो लोग कोई नाटक देखने के लिए गए थे नाटक? कौन सा नाटक? महाभारत, कलाभवन नाटक मंडली का मैं भी वहीं पे था तुम ने उन चारों को वहाँ पर किसी अंजान आदमी से बात करते हुए देखा था? नाटक खत्म होने के बाद चारों मंडली वालों से मिलने के लिए रूके थे उनकी तारीफ करने के लिए और बातों ही बातों में उन्होंने कला मंडल कंपन को पचास जार रुपे देने का वादा भी किया था पचास हजार? इतने सारे पैसे क्यों? कला के बुजारी थे और बहुत पैसे वाले थे वो लोग जरूर ये काम उनी नाटक मंडली के कला करों का है अगर उने जल से जल रोका नहीं कया तो नजने और कितने मासुम लोगों का खुन करेंगे इन लोग लेकिन इन लोगों के खिलाफ कोई सबूत या गवा नहीं है हमारे पास अब इन लोगों को गरफतार करने के लिए एसी पिसर के प्लैन बी का इस्तमाल करना पड़ेगा हम पांडवों और आपकी पुत्रवधू द्रौपदी को तेरा वर्ष अज्यातवास में जाने की आग्या दीजिए मुझे अपने वचन का पालन करने दीजिए अब यारे कॉस्टूम मज़ा नहीं आ रहा यार ए हसो मत यार कॉंसेंट्रेक करने दो चल स्टार्ट करो अ पार कार्वो और कांडवो में मित्रता नहीं हो सकती केवल चarily Lean मेत्रता हो सकती है चेथरता मेत्रता पांडवो और हस्तिनापुर छोड़कर अग्यातवास जाना ही होगा और हस्तिनापूर पे केवल दुर्योधन राज करेगा केवल दुर्योधन मेरी बास समझ में नियाती है यह मुत्तु साफ है कहां तुम्हारी बास सुन लिगाई है संजीर मैं अपने साथ ऐसे कलाकारों को लेकर आया हूँ जो कला भावन नाडग मंदली में हमारे साथ पर्मनेंट काम करने के लिए तैया है यह अच्छा आया हूँ कलाकार आओ उपर आओ सब लोगों आओ सभी लोगों मिले हमारे नए कलाकारों से यह हभीम यह अरजन और यह द्रापुदी यह मस्ते है आप लोग के साथ काम करने में बहुत आनन्द आएगा कलाओ अबन में आपका स्वागत है मैं मैं केतन और राफ अ मिस्तारिका हमारा नाम नहीं पूछेंगे क्या है मैं अभी और यह इंसे मेलिये यह बहुत तैयलू है हम सब नाटक के मटली में काम करें देदे साथ मैं मुदूधा नहीं हमें आपके नाटक में रोल देने का वादा किया तो हम लोग मना नहीं कर सके अच्छा हो मुदूधा थेक्षाबस हागया वागया थेजिए हूँ पैसों की बात हो गई है आप चिंता मत कीजिए, अब तो बस आपको हमारा काम देखिए पर आपको आपको पर पराम Sure आप साब ना को जो हमारा फिर हमारा पार मैं आपको आप वकिल्स हमारा इसस नहीं, कि है कि चलो इस तरफ चल के देखते हैं कि गैने जल्दी से तैयार करो कि इस दुकान के मालिक कौन है अंदरे साहब कि कहिए मैडम के लिए अच्छा सा हार दिखाओं देखते ही खरीद लोगे आप दिखाएंगे हम बताएंगे आप नहीं इस लड़की को तो मैंने पहले कभी देखा ही रही इस लड़की ने जो गहने पहले वो सब जगर नहीं मिलते हैं आपने कभी देखा है एक मिनिट आप मुझसे इस सवाल क्यों पूछ रहे हैं कौन हो आप लो जवाब मेला अब सीधे सीधे हमारे सवालों के जवाब देखो अगर तुम अपना मुझ नहीं खोलो गया तो हम तुम्हारी दुकान बंद करवादेंगे हमेशा के लिए इस फोटो में जो गहने का डिजाइन है यह गहना आपकी दुकान पे बेचा गया है ना नहीं साब यह गहने तो मैंने खरीदे ही नहीं पक्का कमाल है फोटो डंक से देखा भी नहीं और आपको पक्का पता है कि आपने यह गहना नहीं खरीद है या दाश्ट अच्छी है सेट जी बात में देख नहीं रहे हो मैं साव लोगों के साथ बात कर रहा हूँ चलो एक बात बताईए जब आप गहने खरीदते हैं तो आप उसका भाव कैसे लगाते हैं सबसे पहले वजन किया जाता है ये जानने के लिए कि सोना कितना तोला है और उसके बाद फिर चेक किया जाता है ये जानने के लिए कि सोना खरा कितना है और फिर यैसा ग्राहब वैसा दाख पेल लें फुटबॉल केलते थे ना आपकी आदाश्ट काफी अच्छी है लेकिन हमारी नजर कमजोर नहीं इस फोटो में जो डिजाइन है ये बाली हुब हुब ऐसी है एक जल्दी कहा गायब हो गया है ये तो मर गया सरित्री चल्दी हमारी आखों के सामने इसे कौन मार गया जिसने भी एकिया है उसने हमारी मुश्कलें और बढ़ा दी जेष्ट भाता युदिष्ठिर मैं प्रण लेता हूँ हम जेष्ट भाता युदिष्ठिर मैं प्रण लेता हूँ कोई फाइदा नहीं कोई फाइदा नहीं अरे डियालोग्स थोड़े नहीं मैं तो दया से बात कर रहा था अच्छा वोगी फाइदा नहीं है यहां नेटवर्क की इतनी दिक्कत है कि एक मिनट की बात करने के लिए पांच मिनट तक टहलना पड़ता है और अरजेंट एक फोन मैं और यहां बहुतेशcen है कि अब लोग से पहले ऐसे एंथिहासिक ऐ सान्सकृतिक नाठकों में काम किया है ःमने किया है कहीं पार ऐसे व किथार मिभायं है हमें तभी तो इहना निशाना अचूक आर्जून जैसी को मेरी ताकता भी जैसी कैना भी पहली पहली और आप साथ काम करें है ना इक बार जान पहचान हो तो फ्लो आ जा जाएगा इसे आप लोग तो चाफ ही समय से एक दूसरे बूसरे पेसे हो यह कंद你的ाफ जंग ऑगी होगे कि बता देते हैं जी या रवदी की कॉस्ट्यूम तारिका को हो गई कॉस्ट्यूम तो बिलकुल फिट है लेकिन ये ये विग आप देख लीजे थोड़ा हूं लेग में शायद थोड़ा कुछ प्रोब्म इस कॉस्ट्यूम और विग की दुनिया से तो मेरी फोरेंसिक लाप केमिकल्स ही बहतर है क्या बात है मैं मदद करूं कुछ नहीं नहीं तो कि आप तो सर्व गुन संपन मालम पड़ते हैं और तों के बाल बनाना मिलांते हैं आप है वहले लेडीज ब्यूटी बालर में कहां करते देखें जी नहीं मैं एक कलाकार हूं कलाकार हाँ भाई सारे तयारे हो गई है आजे चलो चलो कर स्टेज देखाते हैं साथ में एड्रेस और प्रापर्टी भी ले लो जा कर देखनें स्टेज कितना बड़ा है छोटा है बहुत ज़रूरी है संजीव चल भाई हाँ बिलकुल वरना कहीं शो के टाइम टेंशन नहीं हो ज तोचा थोड़ी प्राक्टिस कलो यहां बैट के वो शाम को शो है और कुछ गडबढ हो गया तो पुरा शो खराब हो जाएगा है ना हाँ अच्छा कह रही है आप याद करो हम लोग चलते हैं सब लोग लेके चलते हैं अरे भाई सारी कॉस्टुम्स और प्रॉपटी ठीक तना से चेक कर ली है ना ध्यान से कोई भी चीज चुड़ने ना पाए शो में किसी भी किसम भी गरबड़ी नहीं होने चीए ठीक है ना हलो जी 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 कॉला भॉमन नादक कंपनी बोलिए अभी जी यह दो को परमाल इनका महावारत के नाटक में क्या लेना देना मैंने पत्थर रख दिया और इसे ऐसे बंद करके जोर से खुमाया इसके अंदर की चीज सीधी जाकर के सामने वाले के कंट पर लगी और ऑक्सीजन की कमी की वज़े से उसकी मौत हो ज़ी तब इस रुमाल में पत्थर बांद के के खुण के जाता है खुणीन कलाकारों में सही कोई है कोई चक्र भी उरचना पड़ेगा खुणी को पकड़ने के लिए अरे भाई, सारे प्रोपटीस चेक हो गई? हाँ हाँ, चेक तो हो गया पर ये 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 प्रोपटी देखिए समझ भी नहीं आ रहे है ये कहा से है देखिए ये रुमाल? हाँ ये यह क्या कर रहे है अरे भाई, मीर जी किदरो सत्युक के नाटक में ये कल्युक्क का रुमाल電ें वाले थे कलाकारों को बैर हत्द होगा यार मुझे क्या पता कि किससे दरख दिया हाँ हो सकता है किसी कलाकार ने धो के सुखाने के लिए रख़ाऊगा हाँ og हाँ और गया एकाम करते है मेर साब का पसीनप उसने के काम आएगा को कि अधर मेर कि अधर हुआ रजार विर्ग कि तुम हो अधर के बाद मेर के अधर मेर्ट अधर ऑद हो बार कि अपानलांचे के अधर बार कि अधर भ्म, छिर रहां कार्श यह के है लॉच के मल्स, आरके लॉच केश्वर, बापपा रोज, वेलापूर, नीलम लॉच, सीरगपुर, सीरगपुर? लेकिन लेकिन यह तो नीलम लॉच नहीं है, और यह बाखी लोनों शेहरों में भी, कलाभवन नाटकमंडली वाले तो, सदकारी लॉच में लोगेते हैं, यह तो सरक लॉच के बेस यहां क्या कर रहे हैं? वो सोने के गहने जो तुम तोड रहे थे, वो दिवाकर जी की बेटी शालिनी के थे, तो बताओ, किसने चुराए वो गहने, किसने मारा शालिनी को? साब, साब, मैं तो बस कारिगर हूँ साब, मुझे कुछ नहीं मालूँ साब छोट! छोट बोले ओ तुम! वता कौन है वो, जिसने तुमारे सेट जी का खून किया, और उस लड़की का भी, जिसने गले में सकार्फ पेना था साब, मैं किसी भी कुण के बारे में कुछ नहीं जानता हूँ साब और उस आदमी के बारे में क्या जानते हो, जिसकी एक पत्थर के है साब, हमेशा एक पत्थर की आखवला आदमी लूट का माल बेचने दुकान पे आया करता था मकर इस बार वो लड़की आई थी गयने बेचने साब तो लड़की ने गयने बेचे या नहीं हाँ साब, बेचे लाँ सेड जी से पैसे लेकर वो जल्दे में निकल गई और ठोरे देर बाद वो पत्थर की आखवला आदमी आया थोखा, सचेन, एक दूसरे को धोखा दे रहे थे पहले रुहान ने अपने साथियों को धोखा दिया पर अब उस लड़की ने रुहान को वो लड़की जब मुंबई आती थी तो कहां रुकती थी, तुम्हें पता है वो तो नहीं पता हाँ, लेकिन वो जब भी सेड़ जी के दुगार पे आती थी तो वोटो भाले को पंदरा रुपे देती थी छुटा तो उसके पास कभी होता ही नहीं था हमेशा मुझसे ही लेकर देती थी पंदरा रुपे अटो रिक्षा का भाड़ा पंदरा रुपे होता था इसका मतलब है ये लड़की जरूर कहीं वहीं आसपास किसी लौज में रहती थी इस दुकान से सचिन, बता लगाओ क्या मतलब इस बात नो मैं ये बताओ कि तुम लोगो पैसे नहीं मिलेंगे तो तुम शोनी करो गए दिर्क टैसो के लिए काम कर रही हूं कोई समास से वा नहीं कर रही हूं सब को पैसे मिल जाएगे तुम हमें पैसे मिल जाएगे लेकिन मुथू साब आप पैसे लाएंगे कहां से इसकी कोशिश में कर रहा हूं था मुझे इंके बैक में से लॉज के बिल्स मिलें एगे तेखो इसका मतलब कोई है जो कलाभवान नाटक मंडली का पीछा कर रहा है जिसी शहर में ये मंडली गई उसी शहर में उसी तारीक को ये अंजान लोग जा के ठहरे थे लेकिनी बिल्स यहां पर आय कैसे इन लोज में जाके बता करना पड़ेगा कौन है ये लोग और इनका मसद क्या है एक मुट हलो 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 तो होंगी तरही का मसे बुला यहां पर नेटवर्क नहीं मिलता खुद फून पर बात करा देखो ते हैं कौन सा नेटवर्क है इसका वेलकम सर सर हमारे यहां कम से कम और जादा स्यदा रेट का हर तरह का रूम मिलेगा और वो भी फूल फैसलेटी के साथ तो बोलिए कैसा कमरा चाहिए आपको रूम नहीं चाहिए रूम मेजराय था उसके बारे में जानकारी चाहिए जानकारी? क्यो? क्यों? क्यों क्यों चाहिए बैचानते हैं, सर्व ने, साब, मैंने इसको कभी नहीं दिखा सर्, सर्, वेलापूर से जो कागस के टुक्रों के सैंपल हमें बेजे गए थे उस पर भी ऐसी डिजैन थी और सर्, कहनों के लूट पार्ट के बाद उस लड़की ने, वेलापूर से भस पकड़ी थी मुमबई आने के लिए सर्, इसका मतलब वो लड़की इस लॉज में आई थी वो ये लड़की याद, गोरी, दुबली, हाइट लगभग, साड़े-पाच फुट गले में सकाफ, आखर पे बड़ा सा चश्मा और हाथ में काले रंग का सूट केस अजय ने साब, पक्का नहीं आई थी खाना खाया तूँ? खाना? नहीं, क्यों? जेल में क्या मस्त खाना मनाया आज? ओटी रोटी, पतली दाल, तिखी मिर्च, चलो साब, साब चुटो तूटो, साब, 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 महाँकुरदे साब, साब करती हो भी साब साब में लालच में या गया था, मुझे उसाब मुझे उसाब पंद रख लेकले पांटी रुपीय देते था, साब साब मेरा पस इतना ही कसूर है, वो बहुत बहुत देंजर आपी दिखता था, साब क्या क्या जानते हो सब कुछ बताओ वो आदमी दो दिन से इस लौज में रुका हुआ था, अभी भी है? नहीं मेडम, अभी चला गया साब और हाँ साब, वो मेडम काले रंग का सूटकेस लेके उससे मिलने आई थी आज वो यहीं पर बैठ के उसका इंतिजार कर रही थी, कि अचानक उस मेडम का फोन आ गया और वो बात करते हो निकल गई, अभी तक्रीबन एक घंटा पहले कमाल, जिस आदमी से वो डर के भाग रही थी, उससे मिलने वो यहां क्यों आई? आई थी, मिली नहीं, फिर गई कहां वो? सर, कहीं इस डिजाइन में, उस जगे का पता तो नहीं है, जहां वो गई है S.V.R. रोड, बुरा चौक S.V.R. रोड, बुरा चौक S.R. नजकीच जी और चिवराम जी ने जिस नाट्टे संग्रहाले के बारे में बताया था, वो भी S.V.R. रोड, बुरा चौक में है S.V.R. बुरा चौक में है S.ंग्रहाले तो कई साल पहले बंद हो चुका है S.R. पर वो तो सालों पहले बंद हो चुका है S.R. क्या S.R. तो फिर वो लड़की उस पंद संग्रहाले में क्या करने गई थे S.R. जबकि उसे तो मुंबई शहर चोड़के भाग जाना जाहिए था S.R. बुरा लो S.R. मिर्साब, इस तरह काम बिकड़ जाएगा S.R. हमने काफी अर्चों से आपके साथ काम किया है S.R. ये कौन लोग है S.R. पूर में अपने नाटक मेंड़ी के अलावा किसी और को भी जानता है क्या S.R. लोग को कहीं देखा है S.R. लोग को यहां नहीं आना चाहिए था S.R. हमें हमारा हिस्सा चाहिए S.R. हमें हमारा हिस्सा चाहिए S.R. हिस्सा में जाएगा S.R. पहले यह काम कर दो S.R. उसके बाद चलो S.R. जाओ यहां से S.R. जो अलग अलग लॉज में नाटक मंदी के नाम से रुपते हैं और जग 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 जाकर लूट पार्ट करते हैं S.R. मैं कुछ फोटो बेज रहा हूं, S.R. S.R. लगता है यह लोग है जो उस नाटक मंदी में जुड़े हुए S.R. दर्वाजा तो खुला पड़ा है S.R. अगर यह जग काफी दिनों से बंद पड़ी है S.R. तो यहां पे आत्मा हुआ एकर अपर रैडी S.R. इक्या डर पार लगखा है तुमने आत्मा हो S.R. बार निकले, S.R. मैं यह डर तुम्हाने बीमारी बन जाएगा S.R. मैं कोशिश्च करूँगा S.R. लेकिन यह पत्थर के आखवाला आज में इस लड़की को यहां क्यो लेकर आया होगा S.R. यहां पे पैसों का बटवारा करने आया होगे S.R. चलो, अंदर चलके तेक्ता S.R. ऐसा लग रहे हैं यहां भी यह कुछ जलाएगा S.R. पैल जाओ, लेको कौन है S.R. त्यान से S.R. अजय को pneumat S.R! S.R. R. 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 R.R. R. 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 सार, सांसे चल रहेंगे सार, सांसे चल रहेंगे हराब से, हराब से और राम का है तम्हारा? survived से नेना किसने किया ये स किसने किया ये स spring प टां के प टांकी पलतकी श्रहा अफ्रेडी इसको जाल्धी से हस्ताल की बाहरे सब जालो, सम्मलके इदे के सिरू, कितने सारे फाइल्स और पेपर जला दिये उसने लेकिन इंड में क्या होगा? कुछ तो है जो पिता की चला कर ख़तम करना चाहता था देखता है सर, यह देखे यह कलानगा नाटक मंडली के इत्यास की पत्रिका का रिकॉर्ड है सर, इस रजिस्टर के हिसाब से आखरी बार उनिस सो पिचानवे में इसी गुर्प का कोई सदर्स से पत्रिका को लेकर गया था इसका यह नाम और साइन जल गया है लेकिन अड्रेस पूरी तरह नहीं जला चिलकुर्नगर 21 चिलकुर्नगर 21 21 क्या हो सलता है सर, कहिए किसी जगा का कोई रूम नंबर तो ले रूम नंबर 21 रूम नंबर एंक मिनट चिलकुर्नगर में एक होस्टल है ना, ड.A. होस्टल हो सकता है उस होस्टल के रूम नंबर 21 से कोई शक्स आया हो हो सकता है सर क्योंकि ड.A. होस्टल से करीब दस मिनट की दूरी पर एक पुराना ड.A. कॉलेज है और वहां की स्टूडेंस इसी होस्टल में रुखते हैं एकाम करते हैं, ड.A. होस्टल चलते हैं देखते हैं कि कौन है जो कला भवन के ठगों की तरह लूट मार और खूल कर रहा है यह मीर बाहर जाकर इन लोगों से मिला था शायद यही है वो ठग लुटे रहे हैं अच्छा, यह ठग लुटेरे नाटक मंडली के साथ साथ खूम रहे हैं जहां जा यह नाटक मंडली जाती है यह लोग वहीं पे लॉजिस में जाय के ठैर जाते हैं कहीं दिश्यदार बंकिया और कहीं गवा बंकिया अपना काम कर रहे हैं कि बिल्स कौन जमा कर रहे हैं अब तक कुछ पता नहीं लगा कि समीर पही नजर रखते हैं कि सब पता चल जाएगा घबरामत भांजे जब तक तुमारा शकुनी मामा जीवित है ना कब तक पांडवों की कोई चाल नहीं चलेगी तक पर मुझ्वारी एस अंगर कार शासवर देख्धा को बोल डिया के दुरवपदी के लिए मुझे लाल लाइट को एप बोल या दा? बोग या जूब मिन बोल या जब को इती अहं का नहीं आत्मसमान का प्रशन है हयो इती इती कॉम्लिकेटिग लाइट कैसे बोलनेशे है पे को किसी आजर चीए कि ये फॉरंशी कमी ठीडियों जान बशुटाइग आपूट दो इस तो करता हो नहीं जाए लुट जाएगा ये प्रांट आंती हूं के मैं ये केस जब तक उस दुश्चा शातां के रख नहीं रंगे जाएंगे ये केस्वे हमेशा है से खोले ही रखंगी वह वह चाहँ आफ किया बात है। क्या एक्टिंग करती है? यह काम कीजैगा। जब केश खोड़ी लाइन बोली नाख लेख तो ये भालों के जटकटी जिए बहुत मस्स लगें गे जशेफ एक बात बोलूगा नाब पूरी बहुत मस्स लगें यह तर्यव्ड हन् और रियसल करो, नीचे जाओ और रियसल करो, नीचे जाओ पिचारा केतन वाल वाल बज गया मजाट सूच रहा है था रहे मजाट आ करो या यह मीर कहां गाइब हो गया यही पे फोन पे बाते कर लादा था यह कर दो सौरी सरसर, आपको इंतजार करना पड़ा बताएं, क्या काम था? क्या साल 1995-1996 में आप इस होस्टल में काम कर रही थी? नो सर, मैं तो सिर्फ पिछले दो सालों से यहां काम करती हूँ कोई और है इस होस्टल में जो उस समय से काम कर रहा हूँ जी हां, पार्थ जी सर, वो नाइटी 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 फाइफ से इस होस्टल के फ्रकल्टी मेंबर है बुलाओ नहीं प्लीज पार्ची CID Officers आये हैं आपसे कुछ पूछना चाहते हैं जी क्या मतद कर सकता हूँ आपकी? जी हम एक ऐसी स्टूट्ट के बार में पता लगा रहे हैं जो पासवाली ड्रामा कॉलेज में पढ़ता था क्या अभे और उसका नाम तो हमें नहीं पता इंफक्त हमें यहीं नहीं पता कि वो लड़का है या लडकी हमें तो सिर्फ इतना पता है कि 1995-96 में वो यहां आपके होस्टल में रहता था य यहां रहते थी 95-96 Yes यहां रहते तो थे, इन फेक्ट एग नाटे महुटसव नहोंने इससा भी लिया था और ट्रफी जीत कर लाय थे, मुझे अची तरह याद है, दिन राज रहसल करके है, उन लोग ने नाट मेदम कर लाखा था मेरा उन विद्यार्थियों का नाम पता कुछ बता सकते हैं आप, आम सॉरी, इते पुराने रिकर्ड्स नहीं है इमनों के पास, आपने कहा कि उस साल उन्होंने नाटे महुटसव में ट्रोफी जीती ती, येस, तो फेक कोई फोटो बगएर तो होगी आपके पास, येस, एक अलब ओ, तो ये है, हलो, क्या, तुम्हें पच्छास हजार रुपे बतौर कमिशन चाहिए, दिमाग खराब हो गया तुम्हारा, कहां से लाओं में इतने पैसे, मेरे कलाकार मुष्ट में काम नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, नहीं करना मुझे तुम्हारा शोग, नहीं करना जाओ, पता नहीं कहां कहां से आजाते, नमस्कार, जी नमस्ते, आपी कलाभोन आतक मंडली के मेनेजर है, जी यहां मैं ही मेनेजर नूँ, बताइए बहुत ही अच्छा आविने करते हैं आपके कला कर जी शुक्रिया फोतो है अने से साथ ये कुछ रुपए लेजिए हमें आपका एक शोग करवाना जी यहां हम लोग ज़रूर शूग करेंगे बस आप टेट और टाइम बता दीजिए हम ज़रूर शूग करेंगे जी ताइम और डेट हम आपको बहुत जल्द बतारेंगे अच्छा नमस्कार ची नमस्कार ये आपकोणोड आपकोड़ शूग करेंगे, और शूग पिंगे रुपणा में आपकोड़ खा हम. कि सी आइडी सी आइडी चल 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 पत्थर से छटका देकर लोगों को मारते हो नो तुम लोग अब हमारा चटका देखना हम पर फरोसा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया है अगर आज आप लोग हमत नहीं दिखाते तो हम लोग इन ठकों को कभी भी रंगे आथों महीं पकड़ सकते थे अच्छा तो तुम लोग की चाल थे में पकड़ने के लिए ना हमें पहले ही पता चल चुका था कि तुम कहां है तुम्हारे बाकी के साथ ही, और कौन है तुम्हारा बॉस जिसे इतिहास दोगराने का बहुत बड़ा शोक है हमेरी पता, आप किस की बात कर रहे है मीर और पिताकी, तुम्हारे साथ ही है न, बोल हाँ, मीर और पिताकी, दोनों साथ में ही है, मगर मुझ अपका कि मैं सरदार के साथ बिश्वास काद तुन ही बचोगे बहुत हो गए पिताकी पहले अपने आपको देखा कि दिखा मेर साब कि मीर साब के वर्तमान के चंता छोड़ और अपने भवेशी के जिंता करतू तो जेल की सलाखों के पीछे कटने वाला है मीर साहब तुमारा नाटक खत्म अब हमारे नाटक से परदा खुलेगा अजया अजया अपराद हुआ था युदिष्टिर से अपनी अर्धांगिनी को श्यान कक्षे चौपाट तक लिकर आया था वो अश्यात आपका आवास तो हो रहा था परंद तुक्या ध्रौपति उन्हें शमा करेगी अब अब कि अर्धांग नहीं हूँ जीवन संग नहीं हूँ वस्तो नहीं जिसे अपडाव पर लगा दे खोर अपराद हुआ है मुझे पांचाली विवश्य हो गया था मैं उस पल उस छण को मैं स्परिती से ओजल करना चाहता हूं आपका अपराद शमा के योग नहीं है अपके बादी में हार गए यदि आप अपने अपराद को सुरीती से ओजल करने का उद्देश रखते हैं तो उस दुश्य दुश्यासन के प्राण मुझे लाफ कर दीजिए ओ दुश्यासन कोई सम्मान नहीं वो क्या किसी के प्राण निकाल पाएंगे तुम्हारे पाचो प्राण नात ने तुम्हें अनात बना दिया है यदि मांगना ही है तो मुझ से मांगो इन कायरों से मांगोगी तो केवल दरिद्रता एवं अपमान ही पाओगी दुश्यासन इस ब्रह्म में मत रहना यदि चोपड में हमारी हार हुई है तो हमारा बाहुबल निर्बल हो गया है तुम्हारी कटू वानी जिस मुख से निकली है उस मुख का मुकार्विन मैं नश्ट कर दूंगा दुश्यासन मैं पांचली आज ये प्रण लेती हूँ कि जब तक ये दुश्ट दुश्यासन के रक्ष से अपने केश ना रंग दूँ मैं अपने केश हमेशा खुले ही रखूँ मैं तुम्हें वादा करता पांचली इस दुश्यासन की छाती चीपकर इसका लहु निकाल लूँगा मैं ये सब क्या अनर्थ हो रहा है इस दुर्भाग्य वश्ट परिस्थिती के उपज मेरे ही कारण हुई है सत्यवचन भ्राता युदिष्ठिर सत्यवचन असली अपराधी आपको इसलिए केवल दंड आपको ही प्राप्त होना चाहिए कि दोनों अर्जुन और भी मेरे नाटक की वाट लगा देगे इतिन इतिन इससे पहले कि पब्लिक हमारे उपर अंडे और टमाटर फिके तुम्हे काम करो तुरुपदी को यहां पर लेया और युद्ध का एलान कर रो रुग्याओ पांड़ो तुम मेंसे असल अपरादी कौन है इसका निरने तुम लोग बाद में कर लेना परन्तु अभी मैं दुरुपदी को अपने साथ लेके जा रहा हूं तत्पश्चात नहीं निरने अभी ही होगा तुरुपदी यह अर्जन तुम्हारा और अपमान नहीं होने देगा बराता भीम तुष्चातन को समझा दो जो आ गया बराता हमें चल तुम चाह रहे हो भीम इस सारे नाटक के नुकसान की भरपाई मैं तुम से वसूल करूँगा हम लोग CID से हैं और कोनी को पकड़ने के लिए जाल बिचा है हम लोग ने समझे इसलिए आप तो वसे विननती है कि आप लोग यहीं खड़े रही है और हमारा नाटक देखिए आपके इस अपराद का सिर्पे की दंड है गृत्यु दंड ये क्या कह रहे हो अनुच अपने जैश्च भ्राता पर बान चलाओगे ना भ्राता ना ना इस पापी की हत्या करने के लिए आपको अपने बान नश्ट करने की जुरूत नहीं है इसे मानने के लिए मेरे पास एक नया शस्त्र है ये शस्त्र आज से हजारो साल पश्चाद कल्यूग में उप्योग किया जाएगा जिसकी शुरुआत साल 1890 में होगी अधर पश्चाद 2013 में संजीव नाम का एक अपरादी मनुष्यवत के लिए इस शस्त्र का उप्योग करेगा ये क्या बोल रहे हो मैं निर्दोश हूं मैंने कोई खुन बुन नहीं किया खुट मत बोलिये ब्राता श्री हमारे पास केवल साक्ष ही नहीं साक्षी भी है मतलब सबूत ही नहीं गवाह भी है गवाह पेश्किया जाए को करना तुम लोग है कि अभी ज़्यू शुद्दोश भी जी यह और खॉरंसिक एक्सपर्ट टॉक्टर तारिका तुम्हारे गुनाओं का पड़ा फास होचो काई संजीव इताकी और मिल ने तुम्हारे खलाब बयान दे दिया करें प्रादाशी नहीं हुआ है सर, कलाब अवन नाटक मंदली चलाने के लिए पैसे चाहिए थे सर, पुरे साल महनत के बाद भी, हम लोग इतना पैसा नहीं कमा पाते थे कि मंदली का खर्चा उड़ा सके सर, जब कलाब अवन के ठकों का इतिहास पटा चला, तो मैंने, बिताकी, रुहान, मीर और नीना के सा कर दिया, इमानदारी के दुकान बंद कर दी और भेमानिक शुरू, संजीर तुम कलाकार तो सचमुच बहुद अच्छे हो, लेकिन तुमने अपनी कलाका उपयो गलत कामों मुझ किया, तुदिस्टर तो धर्मराज से, लेकिन तुमने अधर्म का रास्ता अतना है, अजुआ अच्छे पर नो, आख नो, आख अग्दाओ से, लेकिन आख अग्ठीच, उष्ण पिर दूदिस्टर तुमने से, जबझ जवाटर, दुमने अन बास्ता तुमने अग्मिने, तुमने 50 अग्ड़ों से, लेकिन तुमने डंदाए खिर दुमने को श्यरू, सब्सक